Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप gents half sweater, full sweater, jacket, ladies cardigan, कोटी, ब्लाउज, बच्चों के all project, cap, blanket, frock, girls sweater आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बन के देखिए बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है। ये देखिए ये हमारे पैटर्न का फ्रंट साइड है और ये देखिए ये हमारे पैटर्न का बैक साइड है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने टू के मल्टीपल में फंदे डालने हैं और प्लस हमने टू फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी Border बना के कंप्लीट करेंगे। Border कंप्लीट होने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe कीजिए। न्यू वीडियोज़ के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए ये Border कंप्लीट होने के बाद देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, पहला फंदा उतार लेना है और फ्रंट साइड से हमने फर्स्ट रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये फ्रंट साइड से हमारे पैटर्न की फर्स्ट रो है, इसको हमने सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सेकंड रो, अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा हमने ऐसे बुन के उतार लेना है, धागा अपनी ही साइड रहेगा। अब देखिए नेक्स्ट एक फंदे से हम तीन फंदे बना लेंगे, एक फंदे से हम तीन फंदे बनाएंगे। तो देखिए इस तरीके से ये एक फंदा बन गया, सिलाई में धागा लपेटेंगे, ये दूसरा फंदा और बुन के तीसरा। ये देखिए इस तरीके से हमने एक फंदे से ये तीन फंदे बना लेने। फिर एक फंदा उल्टा बुनेंगे, ये धागा अपनी ही साइड रखना है, एक फंदा उल्टा। ये देखिए अब नेक्स्ट हमें यही प्रोसेस रिपीट करना है। तो देखिए एक फंदे से हम तीन फंदे बना लेंगे, एक सिलाई में धागा लपेटेंगे, दो और बुन के तीन। ये देखिए फिर देखिए एक फंदा उल्टा। नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। एक फंदे से हम तीन फंदे बनाएंगे, एक, ये सिलाई में धागा लपेटा दो और बुन के तीन, फिर एक फंदा उल्टा। फिर नेक्स्ट देखिए एक फंदे से तीन फंदे बनाएंगे, एक, सिलाई में धागा लपेटा दो और बुन के तीन और एक फंदा उल्टा। ये देखिए अब नेक्स्ट देखिए सेम प्रोसेस रिपीट होगा, एक, दो और तीन। एक फंदे से हमने तीन फंदे बनाए, फिर हम एक फंदा उल्टा बुन लेंगे। फिर एक फंदे से हम तीन फंदे बनाएंगे, एक, दो और तीन, फिर एक फंदा उल्टा। फिर एक फंदे से हम तीन फंदे बनाएंगे, एक, दो और तीन, फिर एक फंदा उल्टा और लास्ट का फंदा ऐसे ही बिना बुने उतार लेंगे। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा बुन के उतारेंगे इस तरीके से। देखिए ये पहला फंदा हमने बुन के उतारा। अब देखिए नेक्स्ट एक फंदा देखिए ये सीधा बुना है और एक फंदे से हमने तीन फंदे बनाए हैं, तो ये टोटल हमारे चार फंदे हो गए। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, जो चौथे नंबर का फंदा है उसको देखिए ऐसे उठाएंगे राइट नीडल से और आगे के तीन फंदों के ऊपर से उतार के ऐसे इस फंदे को राइट नीडल में शिफ्ट कर देंगे इस तरीके से। देखिए ये राइट नीडल में उतार लिया हमने ये फंदा। फिर इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे, तीन का एक कर लेंगे ऐसे बैक साइड की तरफ से ऐसे तीनों फंदों में एक साथ सिलाई डालेंगे, तीन का एक कर लेंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट देखिए यही प्रोसेस रिपीट होगा। तो देखिए एक फंदा हमने सीधा बुना है और एक फंदे से हमने तीन फंदे बनाए। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, जो चौथे नंबर का फंदा है आगे के तीन फंदों के ऊपर से उतार के ऐसे राइट नीडल में इस फंदे को शिफ्ट कर लेंगे। ये राइट नीडल में ये फंदा हमने शिफ्ट कर दिया और नेक्स्ट हमने तीन फंदों का एक कर लेना है। ये देखिए ये तीन का एक हो गया इस तरीके से। ये देखिए अब नेक्स्ट देखिए यही प्रोसेस रिपीट होगा। चौथे नंबर का फंदा आगे के तीन फंदों के ऊपर से उतार के इस फंदे को ऐसे राइट नीडल में उतार देंगे और तीन फंदों को एक साथ बुन लेंगे, तीन का एक करेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए ये चौथे नंबर का फंदा उठाएंगे राइट नीडल से, आगे के तीन फंदों के ऊपर से उतार के ऐसे इस फंदे को राइट नीडल में शिफ्ट कर देंगे और इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे, तीन का एक हो गया। फिर नेक्स्ट देखिए ऐसे चौथे नंबर का फंदा उठाना है और तीन फंदों के ऊपर से उतार के इसको राइट नीडल में शिफ्ट करना है और ये तीन का एक कर लेना है इस तरीके से।
नेक्स्ट देखिए एक दो तीन चार, चौथे नंबर का फंदा उठाएंगे राइट नीडल में और आगे के फंदों के ऊपर से उतार के इसको राइट नीडल में शिफ्ट करेंगे। और देखिए इस तरीके से ये देखिए लास्ट का फंदा ऐसे ही बिना बुने उतार लेंगे। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा ऐसे बुन के उतारेंगे। अब देखिए नेक्स्ट फंदे हमने उल्टे बुन लेने। ये देखिए ये रॉन्ग साइड से जो हमारी फोर्थ रो आएगी इसको हम उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये रॉन्ग साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, अब फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। तो देखिए यहाँ पे रिपीट रो, पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से हमने फिफ्थ रो को फर्स्ट रो की तरफ सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए जो रॉन्ग साइड से हमारी सिक्स रो आएगी, सिक्स रो को हमने सेकंड रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है। इस तरह हम अपने पैटर्न को रिपीट करते जाएंगे और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.